नगर परिषद के फर्जी गुंठेवारी प्रकरण में नया मोड़ आ गया है। इसमें शहर पुलिस ने नगर परिषद के पूर्व सभापति सचिन शेंडे को 16 नवंबर की रात में गिरफ्तार कर 17 नवंबर को जिला अपर और सत्र न्यायालय के मुख्य न्यायालय न्याय दंडाधिकारी भट्टाचार्य के समक्ष पेश किया।
इस समय पुलिस निरीक्षक महेश बंसोड़ ने सचिन शेंडे की 20 नवंबर तक पुलिस हिरासत की मांग की। न्यायालय में आरोपी की ओर से एडवोकेट निजाम शेख और एडवोकेट विवेक बारापात्रे ने पीसीआर का विरोध किया। इसके बाद दो दिन की 19 नवंबर तक पुलिस हिरासत दी है। इसके पूर्व पुलिस ने लोहिया वार्ड कुड़वा नाका निवासी आरोपी रतन लाल जितेंद्र बोस को गिरफ्तार किया है। इससे प्रकरण में और आरोपियों के गिरफ्तार होने की संभावना है। मुख्य अधिकारी ने फर्जी हस्ताक्षर कर दस्तावेज बनाए थे। उल्लेखनीय है कि नगर परिषद रचना विभाग के सहायक अधिकारी सौरभ विनायक कावले ने तीन लोगों के खिलाफ पुलिस में शिकायत की थी, जिसमें रतनलाल बोस, ललिता बाई मेशराम और अजीत छाबड़ा का समावेश है। इन आरोपियों ने मिलकर तत्कालीन मुख्य अधिकारी चंदन पाटिल के फर्जी हस्ताक्षर नगर परिषद की सील लगाकर बनाए गए झूठे व फर्जी कागज पन्नों के आधार पर तहसील कार्यालय के अपर तहसीलदार के समक्ष शहर के तीन अलग अलग स्थानों की जमीन को आकर्षक करने के लिए आवेदन किया था। इससे प्रकरण में शहर पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। पूर्व में पकड़े गए आरोपी और हमारे सूत्रों के अनुसार इस सारे फर्जीवाड़े को सचिन शेंडे ने अंजाम दिया है। इस प्रकरण में न केवल फर्जीवाड़ा उजागर हुआ है, अन्यथा नगर परिषद गोंदिया की छवि भी धूमिल हुई है। इससे प्रकरण में अभी काफी सारी चीजें उजागर होना बाकी है। इस प्रकरण की जांच पुलिस निरीक्षक महेश बंसोड़ कर रहे हैं। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर के साथ हर्षद चूटे की रिपोर्ट।